बिहार के वो कौन से दो जिले हैं जो बन रहे साइबर अपराध के गढ़? नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। इन दिनों साइबर अपराधी बिहार में अपना पांव पसारते नजर आ रहे हैं। प्रदेश में सबसे अधिक साइबर अपराध के ये मामले Nalanda और Nawada जिले में देखने को मिल रहे हैं। एक आधिकारिक आंकड़े के अनुसार राज्य में लगभग 200 से भी अधिक साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है। इनमें 50 लोग Nalanda जिला के रहने वाले थे, तो वहीं 26 साइबर अपराधी Nawada जिले से। मिली जानकारी के अनुसार फरवरी से अब तक 6.48 लाख से भी अधिक शिकायतें आर्थिक अपराध इकाई के National Crime Reporting Portal के helpline number पर आ चुकी हैं। पूरे प्रदेश में साइबर अपराधियों पर नकेल कसने के लिए 44 साइबर थाने खोले जा चुके हैं। 1800 से भी अधिक मामले अभी तक सभी थानों में दर्ज हुए हैं। साथ ही 7000 से भी अधिक मोबाइल फोन जो साइबर अपराध के मामलों से जुड़े थे उन्हें ब्लॉक कर दिया गया है और 29 करोड़ 1 लाख रुपए से भी अधिक की राशि को इनके चंगुल से बचाया गया है। एक जानकारी के मुताबिक साइबर अपराध के बढ़ते इस मामले को देखकर Nawada के वारिसलीगंज क्षेत्र में तो कई दुकानदार ऐसे भी हैं जो कैशलेस लेन देन नहीं करना चाहते और कईयों ने तो कैशलेस लेन देन को ही बंद कर दिया है। इस मामले को लेकर वारिसलीगंज एसबीआई के शाखा प्रबंधक राजीव रंजन द्वारा बताया गया कि एसबीआई में सैकड़ों खाते में cyber fraud की राशि की वजह से होल्ड लगा हुआ है, जिसे साइबर पुलिस की जांच के बाद ही चालू किया जाएगा। साथ ही यह भी बताया गया कि खाता फ्रीज होने की परेशानी से बचने के लिए दुकानदार सिर्फ परिचित लोगों से ही कैशलेस लेन देन करें। इन दिनों साइबर अपराधों से बचने के लिए बिहार सरकार भी लगातार प्रदेशवासियों को अलर्ट कर रही है। अभी हाल में ही बिहार सरकार ने अपने सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के आधिकारिक वेबसाइट पर इसे लेकर पोस्ट किया, जहां इस बात की चर्चा की गई कि बैंक के नाम पर धोखाधड़ी करने वाले आपसे ओटीपी तथा एटीएम पिन के लिए कॉल करें तो कभी अपने डिटेल्स शेयर ना करें। इस पोस्ट में बताया गया कि अगर आप ये जानकारी साझा करते हैं तो आप अपना पैसा खो सकते हैं। इस तरह के मामले यदि सामने आए तो तुरंत 1930 पर कॉल करें। इसके अलावा सोशल मीडिया पर भी उपलब्ध सिक्योरिटी सेटिंग के उपयोग करने की बात कही गई है ताकि आपका सोशल मीडिया हैंडल साइबर अपराधियों से सुरक्षित रहे। विभाग ने अपने इस आधिकारिक अकाउंट पर cyber crime से संबंधित कुछ जानकारी भी साझा की, साथ ही उनसे बचने के उपाय के बारे में भी बताया है। इस पर लॉटरी या पुरस्कार जीतने का लालच देने वाले मैसेजों से भी बचकर रहने की बात कही गई है और कहा गया है कि ऑनलाइन डेटिंग ऐप्स के माध्यम से कभी भी ऐसे व्यक्तियों को पैसे ना भेजें जिनसे आप व्यक्तिगत रूप से कभी मिले ही नहीं हैं। इसके अलावा एटीएम से पैसे निकल निकालते वक्त किन बातों का ध्यान रखें जैसी कई जानकारी भी साझा की गई है। बिहार सरकार ने तो इन साइबर अपराध से जुड़ी कई तरह की जानकारी साझा की, लेकिन यह जरूरी है कि आप एक बार विभाग के आधिकारिक अकाउंट पर जाकर ये जानकारी जरूर देखें और खुद से भी समझने के प्रयास करें। खैर, इसके अलावा आइए हम आपसे और भी कुछ जानकारियों को साझा करें ताकि आप ऐसे मामलों में चौकन्ने रह सके। लेकिन इससे पहले यह समझना बेहद ही जरूरी है कि आखिर ये cyber crime है क्या।
दरअसल किसी भी डिवाइस या इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का उपयोग करके इंटरनेट के माध्यम से यदि किसी अवैध गतिविधियों को अंजाम दिया जाए तो इसे साइबर अपराध की श्रेणी में ही रखा जाता है। ये साइबर अपराधी किसी व्यक्ति, संगठन या सरकार तक को निशाना बना सकते हैं। किसी को भी निशाना बनाने से पहले वे उसकी व्यक्तिगत जानकारी को चोरी करते हैं, जिनसे social media account, OTP, pin code जिसकी आपकी तस्वीरें या वीडियो जैसी जानकारी शामिल है। इससे बचने के लिए आपको साइबर अपराध के प्रकारों को जानना बेहद जरूरी है। साथ ही अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को भी अपडेट रखें। जब भी आप इंटरनेट एक्सेस कर रहे हैं तो इस दौरान जिन भी उपकरणों का इस्तेमाल करते हैं उसमें एंटीवायरस का उपयोग जरूर करें और समय-समय पर अपडेट करते रहें। बिना जाने किसी भी अनजान लिंक को खोलने से बचें। कई बार लोग अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर अक्सर एक ही पासवर्ड का प्रयोग करते हैं, पर ऐसा करने से बचें। साथ ही स्पैम ईमेल में अटैचमेंट या यूआरएल को इग्नोर करना ही बेहतर है। अपने बैंक, एटीएम या पासवर्ड जैसी अन्य जानकारी साझा करने से बचें। यदि आप इसके शिकार हो भी जाते हैं तो तुरंत इसकी शिकायत करें। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।